सवाल को देखें, क्या बूलता है 1860 रुपे का 12% पती वर्स के साधारन ब्याज के पर कितने समय में वो 2641 रुपिया 20 पैसा हो जाएगा तो ये प्रिंसिपल क्या है 1860 रुपिया मुल्धन 1860 रुपिया और एमाउंट या मिस्र धन जो है 2641 रुपिया 20 पैसा तो फिर सवाल आता है भया या ब्याज कितना हुआ, तो ब्याज या इंट्रेस्ट, सिम्पल इंट्रेस्ट निकालने के लिए क्या करेंगा, मिस्र धन से मुल्धन को घटाएंगे या एमाउंट से प्रिंसिपल को घटाएंगे तो समय बराबर क्या होता है? समय बराबर होता है आपका simple interest into 100 divided by principle into rate of interest. तो हमने 781 रुपिया 20 पैसा into 100 divided by principle amount जो है 807 रुपिया into 12 जो rate of interest है. उसको काट-कूट करते हैं तो हमें मिलता है 3.5 year या सारे 3 वर्ष.